नमस्कार, NewsClick में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे यूएस और नॉर्थ कोरिया के आपसी संघर्ष के बारे में और इस बारे में हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं रक्षा विशेषज्ञ अतुल भारद्वाज। हमारे प्रोग्राम में बहुत बहुत स्वागत। यूएस प्रेसिडेंट नवंबर तीन को पैसिफिक रीजन का दौरा करने निकल रहे हैं, तो आपको क्या लगता है कि जो यूएस और नॉर्थ कोरिया का आपसी संघर्ष जो मतलब दशकों से चला आ रहा है, लेकिन हाल के समय में थोड़ा ज़्यादा तीव्र हो गया है, तो उसका ये कन्फ्लिक्ट आपको कहाँ जाता हुआ नज़र आ रहा है?
जो कॉन्फ्लिक्ट है वो थोड़ा ज़्यादा तीव्र हो जाता है क्योंकि उसमें एक न्यूक्लियर वेपन्स जो हैं वो एक इंपॉर्टेंट एक एलिमेंट बन गए हैं अभी पूरे संघर्ष में। मिसाइल टेक्नोलॉजी एक जो नॉर्थ कोरिया अपनी डेवलप कर रहा है और उसकी ये कोशिश है कि वो इतनी रेंज की मिसाइल बना लें जो कि यूनाइटेड स्टेट्स तक पहुंच सकें। जो अमेरिका तक उनकी मिसाइलें अगर पहुंच जाएंगी तो फिर उनको लगेगा कि अमेरिका को, अमेरिका उनको डायरेक्टली थ्रेटन नहीं कर सकता। कि अगर अमेरिका उनको करेगा तो जैसे रूस और अमेरिका के बीच में एक मैड था, म्यूचुअली एश्योर्ड डिस्ट्रक्शन की एक स्ट्रैटेजी थी, उसके तहत ये था कि ना तो यूएस रशिया के ऊपर मिसाइल फेंकेगा, ना रशिया यूएस के ऊपर मिसाइल फेंकेगा, क्योंकि अगर दोनों एक दूसरे के ऊपर मिसाइल फेंकेंगे तो दोनों ही तबाह हो जाएंगे। तो दोनों तबाह तो होना नहीं चाहते। अब इस वक्त पर नॉर्थ कोरिया के पास वो मिसाइल नहीं है जो कि न्यूक्लियर वॉरहेड्स लगे हुए मिसाइल नहीं है जो कि यूएस तक पहुंच सकें। अभी जो नॉर्थ कोरिया के पास जो कैपेबिलिटी है वो इतनी ही है कि उसके मिसाइल पूरे रीजन में फैल सकें। वो गुआम एक पैसिफिक में जो यूएस की बेस है, मिलिट्री बेस, जहाँ 6000 यूएस सैनिक मौजूद हैं और उनका अदर दूसरा इंफ्रास्ट्रक्चर भी वहाँ मौजूद है। अब नॉर्थ कोरिया बोल रहा है कि अगर यूएस ने मेरे को ज़्यादा तंग किया या मेरे को ज़्यादा मेरी आ, आ, मेरे को चुनौतियाँ दी तो मैं उस पर अटैक कर दूंगा, या मेरे को अगर अटैक किया तो सबसे पहले मैं उधर अटैक करूंगा और यूएस के सैनिकों को मार दूंगा। थोड़ा सा भी न्यूक्लियर एलिमेंट अगर इसमें आता है इस युद्ध में, अगर जो अगर युद्ध होगा तो तो वो बहुत डिस्ट्रक्टिव होगा, वो तहस नाश होगा।
आपने न्यूक्लियर वेपन्स की बात की, तो जो नॉर्थ कोरिया का न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसके बारे में बहुत बात की जाती है, लेकिन इस न्यूक्लियर प्रोग्राम का सिर्फ और सिर्फ यूएस या उनको डराने की बात नहीं है। क्या आपको लगता है कि कहीं कुछ हद तक नॉर्थ कोरिया ये अपना अस्तित्व बचाए रखने के लिए भी इस न्यूक्लियर प्रोग्राम को चला रहा है?
नॉर्थ कोरिया एक अपने सिस्टम नॉर्थ कोरिया ने बनाया।
वो यूएस के सिस्टम से जो अमेरिका ने ऑर्डर बनाया है दुनिया में, उससे वो अग्री नहीं करता। तो ये यूएस की मुसीबत है कि भाई हमारी बात आप क्यों नहीं मानते, आप हमारी तरह से क्यों नहीं चलते, आप हमारी तरह से अपना बिजनेस क्यों नहीं चलाते, आप हमारे ही प्रोसीजर्स और हमारे पॉलिसीज़ के मुताबिक अपना ट्रेड क्यों नहीं करते, अपनी मैन्युफैक्चरिंग क्यों नहीं करते, अपना एग्रीकल्चर क्यों नहीं करते। तो वो सब पे कंट्रोल नॉर्थ कोरिया ने अपना जमाया हुआ है अपने देश में। अब डिफेंस भी वो अपनी बनाते हैं, अपने ही उनके पास इतनी टेक्नोलॉजी है कि वो बना पाते हैं। अब दुनिया में जो सबसे बढ़िया अगर आप देखेंगे जो मेट्रो सिस्टम है वो नॉर्थ कोरिया में है। तो उन्होंने वो टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में अपनी एक एडवांसमेंट आ गई है उस देश में। तो ये यूएस को पसंद नहीं आता कि हमारे बिना ये कहाँ से इतने बड़े बन गए हैं ये। तो उसके चलते उनकी ये हमेशा से मंशा रही है कि हम इसका रजीम चेंज करें, जो कि यूएस फॉरेन पॉलिसी की एक बहुत बड़ा यूएस फॉरेन पॉलिसी का एक पिलर है रजीम चेंज, मतलब कि हमें सत्ता बदलनी है उधर। आप सत्ता बदलने के लिए आप ये सारे परपंच रचते हैं कि किसी तरह हमारा आदमी उधर बैठ जाए जो हमारे लिए काम करे।
जो अभी इंटरनेशनल मीडिया में जिस तरीके की खबरें हैं इस कन्फ्लिक्ट को लेकर, उसमें दरअसल एक खतरा ये है कि दुनिया लगभग एक इस पड़ाव पर है कि न्यूक्लियर वॉर वॉर कभी भी आप कर सकते हैं। लेकिन इस वॉर का खतरा कम करने की ज़िम्मेदारी जो है वो सभी नॉर्थ कोरिया पे डाल देते हैं। बल्कि लेकिन बाकी जो इस रीजन के और जो देश हैं और यूएस भी, उनकी क्या ज़िम्मेदारी है इस पूरे कन्फ्लिक्ट में?
ये तो आपने बहुत सही कहा कि सारी जिम्मेदारी जो है नॉर्थ कोरिया के ऊपर डाली जाती है। कोई ये बात नहीं करता कि अगर दूसरे देश अपनी सेल्फ डिफेंस चाहते हैं तो नॉर्थ कोरिया भी अपनी सेल्फ डिफेंस चाहता है। आप वहाँ पे न्यूक्लियर पावर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर ले आते हैं यूएस, वहाँ पे पनडुब्बियाँ ले आती है न्यूक्लियर पावर्ड यूएस, वहाँ पे उनके क्रूज़ मिसाइल्स घूमते हैं, आप एरियल बॉम्बिंग एक्सरसाइजेस करते हैं, आप ये सब करते हैं एक छोटे से देश के लिए इतनी बड़ी पावर्स। यूएसए का अगर आप मिलिट्री बजट देखें तो वो अगले जो दस देश हैं मिलिट्री बजट अगर उनका जोड़ें सबका, उससे ज़्यादा है। तो इतनी बड़ी पावर एक छोटे से देश को थ्रेटन करने के लिए आएगी तो आप वो कैसे बिहेव करेगा? अब आप चाहेंगे उस पर सैंक्शंस भी लगाएँगे, आप चाहेंगे कि उसको आ, सामान भी ना मिले अपना, आप उसको पूरी तरह से दबाएँगे। तो अब वो जब दबाएँगे तो वो कोई ना कोई तो रिएक्शन उसका होगा। अब जब उसका वो रिएक्शन होगा तो ज़ाहिर सी बात है कि दुनिया में तहल में तहल पहल मचेगी।
नॉर्थ कोरिया ने तो कभी, अगर उसका इतिहास देखा जाए तो कभी किसी देश पर जाकर हमला नहीं किया, कभी किसी को उस तरीके से डराया धमकाया भी नहीं, लेकिन यूएस का इतिहास इन सारी चीज़ों से भरा हुआ है। तो क्या जो अंतर्राष्ट्रीय कम्युनिटी है उसको ये भी देखना चाहिए कि विश्व शांति के लिए यूएस किस तरीके से ख़तरा बन के हमेशा खड़ा रहता है?
ये बहुत ज़रूरी हो गया है कि पूरी एक इंटरनेशनल कम्युनिटी को अब ये बहुत ध्यान में रखना होगा कि किस तरीके से अमेरिका की पावर है, जो बहुत बड़ी पावर बन गई है, उसको किस तरीके से उस पर एक रोक लगाई जाए। क्योंकि ये जो पावर है, ये हर, ये जो एम्पायर जो यूएस का है वो हर महकमे में आप देखेंगे उसका वो काम करता है। यूएस के पास सॉफ्ट पावर भी बहुत ज़्यादा है और हार्ड पावर भी बहुत ज़्यादा है। अब इस पावर को कैसे बैलेंस किया जाए, इस पावर को कैसे लिमिट किया जाए, ये बहुत ज़रूरी हो गया दुनिया की सुख शांति के लिए, नहीं तो लड़ाई झगड़े लगातार चलते रहेंगे। कभी यूएस पाकिस्तान में तालिबान को सपोर्ट करता है, कभी कहता है कि वो ख़राब है, कभी वो सीरिया में जाके अलकायदा को सपोर्ट करता है, कभी अफ़गानिस्तान में कहता है कि अलकायदा ख़राब है। तो अब दुनिया को ये समझना पड़ेगा कि ये इनकी चाल क्या है और ये दूसरे दुनिया के तमाम लोगों पे इनकी पॉलिसीज़ का क्या असर पड़ रहा है। जो इन्होंने रूल बेस्ड ऑर्डर है, वो ऑर्डर सिर्फ इनके लिए है, बाकी सब के लिए वो डिसऑर्डर है। तो इंटरनेशनल कम्युनिटी को एक बैलेंस क्रिएट करना पड़ेगा।
हमारे साथ बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। NewsClick देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।